हेलो एवरीबन मैं हूँ अराधना फ्रम लानोहाब एक फ्री लर्निंग प्लेटफॉर्म जहां आप पड़ सकते हैं मैं साइन्स एसेस्टी और वो भी विल्कुल फ्री अट लानोहाब.com बड़ बच्चो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ अपने चैप्टर नमबर फॉर प्रैक्टिकल जोमेट्री की एक्सराइज 4.4 और 4.5 का पूरा का पूरा सॉल्यूशन हमने पिछली क्लास में कम्प्लीट की थी इसी चैप्टर की एक्सराइज 4.2 और 4.3 तो देर किस बात किय है आप भी अपनी जोमेट्री नोटबुक जोमेट्री बॉक्स एंड अपनी टेक्स्बुक लेकर रेडी हो जाईए और मेरे साथ साथ सॉल्व कीजे चलो बच्चो शुरू करते हैं अपनी एक्सराइज 4.4 का क्वेस्चन नमबर वन और उसमें हमारा है फर्स्ट पार्ट ह और हमें ये सारे के सारी चीजों को फॉलो करते हुए करना है ठीक है तो चलिए सबसे पहले हम बना लेतने हैं अपना रफ फिगर सबसे पहले हमने ड्रॉ की अपनी डी ए ठीक है उसकी क्या मेजर्मेंट है हमारी 4 सेंटीमीटर आप देखिए ए पर बन रहा हमारा 60 डिगरी राइट तो हमने यहाँ बना दिया अपना कहीं 60 डिगरी क्योंकि हमें कोई कम्पल्षन नहीं है कि हमें अपना कॉमस उसकार ना है तो हम यूस करेंगे अपना प्रोटेक्टर और यहां पर ड्रॉ करेंगे 60 डिगरी ठीक है तो 60 डिगरी कुछ इस तरह से जाएगा ठीक है आप देखें D, E, A, यहाँ पर आएगा हमारा पॉइंट A और E, A हमको दी गई है 5 cm तो अब आप क्या करेंगे E से या तो आप कॉमपास से आर्क लगा लीजे या फिर आप इस जूलर को एकदम स्ट्रेट रखिए और जो यह लाइन आपने 60 डिगरी की ड्रॉ की है उस मैंसे कॉमपास की हैल्प से रूलर से मैजर कर लीजे आप 5 cm और E as a center लेते हुए एक आर्क लगा दीजे ठीक है माल दीजे यहाँ कहीं 5 cm आजया तो यह होगा हमारी पॉइंट A और यह हो गया 5 cm ठीक है आप देखिए यहाँ पर हमारा क्या एंगिल है हमारा एंगिल है 90 डिगरी तो ठीक है अब हम यहाँ पर ड्रॉ करते 90 डिगरी है ठीक है अब देखिए D E A हो गया तो R E आएगा हमारा पॉइंट राइट और A R आप हम क्या करेंगे A को सेंटर लेते हुए यह पॉइंट A है इसको सेंटर लेते हुए यहाँ पर एक अर्ग लगाएंगे तो वह कहीं न कहीं यह 90 डिगरी की जहां भी कट करेगा उसको हम कर देंगे 4.5 cm और यह पॉइंट हो जाएगा R और फिर हम जोड़ देंगे अपने D और R को तो और इसको मैजर कर लेंगे जो भी वैल्यू आएगी वो हो जाएगी हमारी DR की वैल्यू ठीक है तो देखिए यहाँ पे हमें 3 साइट दिगें यह किस तरह का कंस्ट्रक्शन है सबसे पहले तो देख लेते 5 चीज गिवन है या नहीं है तो हमें है 3 साइट गिव और आपका बन जाएगा Quadilateral DR तो चलिए शुरू करते हैं तो चलो बच्चो Step 1 फॉलो करते हैं तो Step 1 में हमें क्या करना है सबसे पहले ड्रॉ करनी है हमें DE जो कि है हमारी 4 cm ठीक है आप देखें DE को ड्रॉ करने के बाद हम E पर बना देंगे विद्धा हैल्प प्रोटेक्टर यानि Step 2 Step 2 में आप क्या करेंगे? Step 2 में आप E पर अपना 60 डिग्री बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे? आप E जो वर्टेक्स है उस पर रख देंगे अपने प्रोटेक्टर सभी को आता होगा प्रोटेक्टर से एंगिल बनाना and measure करना तो यहाँ पर रखेंगे अपने प्रोटेक्ट बनाई था अब इस E को सेंटर लेते हुए आप लेंगे एक radius 5 cm विद दा हेल्प ओफ ये है आपका step 3 step 3 क्या है आपका E को सेंटर लेंगे और आप measure करेंगे विद दा हेल्प ओफ compass and ruler 5 cm और E को सेंटर लेते हुए इससे आप कट कर देंगे एक 5 cm माल दीज़े 5 cm यहां पर आया ठीक है आपको exact मिल गया होगा कही ना कहीं 5 cm X से आपने एक radius 5 cm का compass के help से एक आर्क लगाया और वो हो गई आपकी 5 cm और यह देखे डी ए पॉइंट हमें मिल गया यह हो गई हमारी 5 cm ठीक है आप देखे हमको दिया गया है एंगिल A 90 degree अब यहां पर आप कैसे अपने प्रोटेक्टर को रखेंगे आप प्रोटेक्टर को घुमा लीजे और यहां exactly A पर रखें उसका midpoint और देखें कहीं ना कहीं जो हमारा 90 degree होता है वो एकदम परपेंडिकुलर तो कुछ इस तरह की line जाएगी ठीक है और यह हो गया हमारा angle A 90 degree angle A को 90 degree को हम ऐसे ही mark करते हैं दो परपेंडिकुलर लाइन से ठीक है आप देखें यह दोनों angle construct हो गए अब हमारा A से ही यह हमारा step 4 था step 4 में हमने क्या किया A को center लिया और 90 degree का एक protector की help से 90 degree का angle बना लिया vertex A ठीक है आप देखें जब हमारा यह बन गया तो step 5 में आप क्या करेंगे step 5 में आप A को center लेके इस मैसे AR के बराबर की length काटेंगे तो क्योंकि हमारा DEA तो complete हो गया है तो हमारा R E point आएगा राइट तो अब आप A को center लेते हुए और radius लेंगे अपनी 4.5 cm तो 4 तो थी तो कहीं नहीं 4.5 cm थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी तो चलिए यह हो गई 4.5 cm ठीक है अब यहां पे जहां पर यह कट कर रही है उस point को आप मार्क कर देंगे आप step 6 में आप क्या करेंगे step 6 में आप D को R से मिला देंगे ठीक है तो D को R आप जैसी मिलाएंगे आपका construction D R का ready हो गया अब आप इसमें इस side को बस measure कर लीजे तो आपका construction हो गया quadilateral का D E A R और यह किस तरह का construction था इसमें हमें three sides and two angles वर given थे मलब दिये हुए थे ठीक है तो बहुत ही आसान था हम करेंगे अपना next question चलो बच्चों हम शुरू करते है अपने question number one का second part second part में हमें क्या करना है हमें construct करना है quadilateral true with the these given measurements चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम ड्रॉ कर लेंगे अपनी लाइन ती आ चलिए तो रफ विगर बना लेते हैं तो सबसे पहले हम ड्रॉ करेंगे अपनी TR टी यार हमारी है 3.5 cm है ठीक है तो चलिए यार बनके हमारा 75 डिगरी ठीक है अब हमारा TR यहां आएगा पॉइंट यू तो आर यू कितनी हमारी 120 डिगरी तो हमारा यहां पहीं बनेगा 120 डिगरी ठीक है यह इस तरह से और इस मैंसे हमें कट करना है अपना ओविसली यह जो है यहां पर हमें कट करना है अपना 4 cm तो माल लिजे यहां कर यहां आभी 4 cm ठीक है और यह पॉइंट हो जाएगा हमारा यह यह हमारी 4 cm ठीक है और फिर हम इसको यहां से मिला देंगे तो ठीक है यह तो बनके हमारा रफ विकर तो कुछ इत्क मिल का अगें उसका बटले किस्वाशेट है जिसमें हमारी हमारा अगें यह कैसा यह थी साइड्स हर गिर रहए और 2 एंगल्स हर अगल्रि planner के मेरे आन्या वह यह ठीक है तो बहुत ही असान है की ही डॉख करियेगा । ठीक है तो यह तो होके हमारा स्टेप वह ढ़किनल स्टब्स स्टेप टू में हम क्या करेंगे हमारा थे हंते हैं करेंगी अंग mall स्ट टेटर को यहां पर रखेंगे अपर वर्टेक्स पर और देख लेंगे कि हमारा जो एक्यूट एंगल 75 डिग्री है वो 90 से कम है तो कम सम्वेर ऐसे कुछ आएगा तो यहां पर हमने बना दिया ठीक है अब यह है हमारा 75 डिग्री यह हमने बना लिया अपना प्रोटेक्टर की हैव से तो हो गया हमारा स्टैप 2 की लाइन की एक रेडियस का आर्क कट करेंगे तो वो कैसे करेंगे सबसे पहले आप अपने कॉमपास और रूलर की हैल्प से 3 सेंटीमीटर को मेजर कर लिजे और फिर आर से एक आर्क लगाई है और जो 3 सेंटीमीटर को होगा जो जहां भी कट करेंगा उस पॉइंट को 30 सेंटीमीटर कीसे तो यह हो गया आप स्टेफ फॉर में आप म्या करेंगे स्टेफ बॉर में आप जो आप क secured यहां आ링 यूत तो आप अपने प्रोटेक्टर को यहां पर ऐसे रखिए कि जो सेंटर ऑफ प्रोटेक्टर है वह आना चाहिए यू वर्टेक्स पर ठीक है तो सीधा और इस लाइन को ओवर लैप करा दीजे बेस लाइन ऑप प्रोटेक्टर से और देखें कि 120 डिग्री अप्ट्यूस एंगिल कहा रहा तो उसको आप कहीं इस तरह से कर लीजे ठीक है तो यह बन गया हमारा एंगिल यू 120 डिग्री आप देखें स्टेफ फाइव में आप क्या करेंगे स्टेफ फाइव में आप अब देखें टी आर यू तो डेफिनेटली जो अप कमिंग पॉइं स्टेफ फाइव में आप यू ए तो यू ए हमें कितनी है फोर सेंटिमीटर यानि कि अब आप अपने कॉंपास को रिएजस्ट करते हुए रूलर की हेल्फ से मेजर कर लीजे फोर पॉइंट फाइव सेंटिमीटर और यह वाली जो यू सेंटर है उससे आप एक आर्क काटि यह फोर पॉइंट फाइव सेंटिमीटर का तो यह हो क्या चमान दीजे फोर पॉइंट फाइव सेंटिमीटर का अब यह आर्क जो है वह कर रहा है आपके 120 डिग्री वाली लाइन को इंटरसेक्ट ठीक है अब स्टेप सिक्स में आप जो यह लाइन इंटरसेक्ट हो रही है मालब एंगिल 120 वाली और 4.5 cm आर्क वाली जो आर्क इंटरसेक्ट हुए है उस पॉइंट को आप बना दीजे ए ठीक है और फिर T को E से जोइन कर दीजे ठीक है तो यह बन गया आपका कंस्ट्रक्शन ऑफ क्वाडी लेटरल ट्रू जिसमें आपके एंगिल और एंगिल यू है 175 डिग्री एंड 125 डिग्री रिस्पेक्टिवली और हमारी 3 साइड से 3.5 cm 3 cm 4.5 cm अब आप T को मैजर कर लिजे और उसकी वैल्यू को लिख दीजे तो हो गया ना आपका क्वाडी ले होगा हम चलते हैं अपने नेक्स क्वेश्चन पर चलो बच्चों शुरू करते हैं अपनी एक्सरसाइस 4.5 का क्वेश्चन नंबर वन क्या है ड्रॉ दा स्क्वेर रीड विद आरी इक्वल्स टू 5.1 cm आप देखे जैसे ही आपने यहां पे किवल एकी साइड देखे आपक इसकी सारी साइड होते हैं अब देखे स्क्वेयर के स्पेश। रहट आरी के होते हैं और आरल ऑल जो आपके फॉर एंग्स होते हैं वो होते हैं आपके स्क्वेर में 90 दिगरी ठीक है तो चलिए फटा फट करते हैं पहुआ पर फिर हम बना लेंगे इसका proper construction, तो चलिए, बना लेते हैं अपनी R, आरी मानली हमने ये 5.1 cm, ठीक है, आप E पर हम ड्रॉ करेंगे अपना 90 डिग्री, ठीक है, ये 90 डिग्री ड्रॉ किया, और इसमें से कट कर देंगे, अगें 5.1 cm, ठीक है, अब वो point हो जाएगा हमारा R, E, A, क्योंकि continuation में होता है, तो R, E, A, अब A से फिर हम ड्रॉ करेंगे, यहां से भी 5.1, कुछ इस तरह के हमारा 5.1 का सारा सारा construction हो जाएगा, अल साइड का, ठीक है, तो देखें, आप दिखिए, सारे के सारे angles भी हो जाएगे, हमारे 90 डिग्री, क्योंकि ये 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है, आप देखिए, यहां पर इस तरह का कुछ हमारा rough figure बन गया आप इसी को हम properly step by step करेंगे तो आपको और अच्छे से किलियर हो जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं construction of square read तो चलो बच्चो step 1 step 1 में आप क्या करना है step 1 में आप draw करेंगे अपनी एक line segment RE जो की है 5.1 cm आप देखें आपको पता है कि आपके सारे sides equal होते हैं square में और आपके सारे angles भी होते हैं 90 degree तो आप E पर हम बनाएंगे with the help of protector एक 90 degree तो आप सबको आता होगा फटा फटा बना लीजे ठीक है यह हो गया 90 degree आप यहां पर जो यह 90 degree वाला है तो यह हो गया step 2 step 2 क्या हो गया हमारा हमें बनाना है अपने E vertex पर एक 90 degree angle तो आप वो protector की help से बना लीजे आप सबी को आता होगा बनाना ठीक है अब उसके बाद step 3 step 3 में आप क्या करेंगे जो यहां पर point है अब आपको पता कि सारे sides equal होंगी तो R E next point के आएगा A आएगा तो आप यहां से E को center मानिए और अपने compass की help से ले लीजे compass और ruler की help से ले लीजे 5.1 cm की radius और E को center मानते हुए एक अब यह जो आर्क लगा है इस point को आप मार्क कर दीजे अब आप क्या करेंगे यह हो गई आपकी 5.1 cm ठीक है अब आपने protector को क्योंकि आपको पता है कि सारे angles में 90 degree होंगे तो A vertex पर भी आपका angle होगा 90 degree तो यहां पर एक आप protector की help से ए पर step 4 step 4 में आप क्या करेंगे ए पर 90 degree बनाएंगे with the help of your protector protector की help से तो देखिए straight angle एक ए 90 degree बनाएंगे ठीक है आप देखिए कुछ angle ऐसा गया और यह है हमारा 90 degree तो यह बना लिए आपने protector की help से अब आप क्या करेंगे step 5 में step 5 में आप A को center लेते हुए अपना जो आपने compass already adjust कर रखा है 5.1 cm radius का उसको फी आप यहां पर कट कर देंगे ठीक है उसका आर्क यहां पर कट कर देंगे ठीक है अब step 6 में आप आर को center लेंगे और अपने compass को disturb नहीं करेंगे और आ सेंटर लेते हुए यह जो एक और आर्क लगाएंगे ठीक है अब यह दोनों आर्क जो हैं वह एक पॉइंट पर intersect कर जाएंगे ठीक है इस पॉइंट को आप माल लीजे अपना डी पॉइंट ठीक है आप step 7 में आप डी को आर से मिला दीजिए तो दीक है ओटोमेंटिकली यह सारे एंगिल आ जाएंगे आपके 90 डिग्री और यह सारी की सारी साइट भी हो जाएंगी 5.1 सेंटीमीटर ठीक है यह हो गया आपका 90 डिग्री ठीक है तो देखे कितना आसान था construction हमारे रीट का हमने हमें एक साइट पता थी तो उससे हमने पता कर लिया कि सारी साइट थी 5.1 सेंटीमीटर क्योंगी और एक एंगिल हमें पता था 90 डिग्री और नहीं भी पता है तो हमें पता है कि स्क्वेर में सारे इंगिल जो है वो होता है तो उसकी हम ने बना लिया अपना square तो देखे और रोममस whose diagonals are 5.2 cm and 6.4 cm आप देखिए किलियरली हमें यहाँ पर diagonals की measurement दी गई है ठीक है अब हमें पता है रोममस में क्या होता है रोममस में होती है हमारी all sides equal तो सबसे पहले हम एक diagonal को draw कर लेते हैं तो वो कैसा draw होगा और रोममस की shape कैसी होती है हमारी होती है diamond shape तो सबसे पहले हम draw करते है rough figure और फिर करेंगे step by step इसका construction complete तो चलिए शुरू करते हैं अपना rough तो सबसे पहले हम draw कर लेते हैं अपनी 5.2 cm की एक diagonal ठीक है और हमें कोई भी vertex के नाम नहीं दिये गए तो हम इसको अपना freely कुछ भी ले सकते हैं तो हमने ले लिए अपनी 5.2 cm और इसका हमने राफ रख दिया चलिए h o ठीक है आप देखे क्या करना है आप हमें अपना इस जो diagonal मलब जो हमने h o जो भी हमें value diagonal draw किया है 5.2 उसका perpendicular y sector तो एक rough figure मना लेते हैं इसे उस परपेंडिकुलर हो जाएगा 90 degree ठीक है वह मैं बताऊंगे आपको step by step ठीक है आप देखें यह आपका कहीं नहीं इसको e पे intersect करेगा आप e से आप 6.4 का half ले लिए यानी second diagonal का क्योंकि हमारे rhombus की property होती है कि जो इसके diagonal है वह bisect करते हैं इच अधर को perpendicular ठीक है तो perpendicular क्या होता है 90 degree तो 6.4 का half क्या हो गया हमारा 6.5 हो जाएगा हमारा 6.4 का 3.2 तो ठीक है अब हम e जहां पर यह हो हो को इसने e पर इंटरसेट किया उससे अपने compass की help से 3.2 cm measure करेंगे ruler से और e से e काटेंगे इधर पर 3.2 का e काटेंगे यहां पर 3.2 का ठीक है और इनको हम जॉइन और यह सारे के सारे जैसे ही आप जॉइन करेंगी तो h o ठीक है तो यह हो जाएगा p e माल लीज़े ऐसे हमने लिख लिया या फिर इसको कर लेते हैं अब नाम change कर देते हैं इसको कर दी अप और यह तो था यह तो देखे hope करके हमारा एक room bus बनेगा और यह सारी की सारी sides आएंगी equal ठीक है तो यह तो था हमारा rough figure अब हम draw करते हैं इसको properly step by step और मैं आपको बताती जाओंगी आपको कैसे करना आप इस step follow किजिए और आपका भी बन जाएगा क्या आपका room bus हो तो चलिए शुरू करते हैं तो चलिए बच्चो सबसे पहला step one है कि आपको एक diagonal draw करना है ठीक है और उसकी measurement है 5.2 cm उसका नाम रख देते हैं चलिए अपना HP ठीक है अब क्या करना है अब आपको step two में step two में आप यह जो आपकी HP line आपने खीचे इसका perpendicular bisector खीचेंगी तो कैसे हम करेंगे वो हम edge को center लेंगे और more than half ले लेंगे अपने 5.2 cm की radius यानि compass को इतना broad करिए कि 5.2 cm more than half उसका आप ले लें ठीक है अब फिर edge को center लेते हुए एक आप arc लगाईए upward एक arc लगाईए आप downward यानि कि क्या करना है आपको step two में आप edge पे अपना center बनाएंगे और more than half ले लेंगे इसकी radius यानि अपने compass को adjust करेंगे और इसकी more than half radius लेके एक arc ऐसे upward लगादेंगे एक downward direction में लगादेंगे ठीक है same without disturbing your compass आप P से भी एक arc upward लगादेंगे एक arc downward और जब आप या अर्क लगाएंगे यह दोनों कहीं मैं कहीं intersect कर जाएंगे ठीक है अब आप क्या करेंगे एक line ड्रॉ करेंगे जो इन दोनों पॉइंट से आप जब इसको follow करेंगे तो आपके exactly जो arc के point है वो same line में fall करेंगे ठीक है अब यह point जो है जहां जहां पर इसने hp को यह वाले जो perpendicular line वाला जो हमारा bisector है इसने hp को e पे कट किया ठीक है अब आप क्या करेंगे step 3 में step 3 में आप अपना half of 6.4 जो कि हमने find कर लिया था कितना था 3.2 राइट तो अब आप e को center मानते हुए और अपने compass को adjust करके एक arc यहां 3.2 cm का काटेंगे और एक arc यहां पर 3.2 cm का काटेंगे ठीक है इसी line पर ठीक है e से 3.2 cm upward और e से 3.2 downward अब यह आपकी perpendicular line को कहीं न कहीं intersect करेगा ठीक है अब step 4 में आप क्या करेंगे step 4 में जो यह 3.2 cm वाला arc है जहां भी यह कट कर रहा है उसको आप मिलाएंगे h से upward and p से upward और फिर down में आप मिलाएंगे फिर p से upward and h से upward ठीक है तो इस तरह से आपका कुछ rhombus बन जाएगा और इसको जब आप इनकी साइट में अधर करेंगे हम इनको पॉइंट दे दी थे h o p e तो यह बन गया हमारा rhombus क्योंकि हमें कुछ नाम नहीं दिया गया तो मैंने अपनी choice से नाम ले लिया ठीक है अब आप जब इनके measurement करेंगे तो यह सारे के सारे आएंगे equal ठीक है तो जो भी यह होगी जो आपकी h o o p ho गी वही की प e hoIFA गी वही ही हिए the beauty हमारे rhombus की जब आप neurot करते हैं तो सारी के सारी साइट्स आपकी equal आएगे ठीक है तो I hope आपको सारी steps किलियर हो गए होंगे और आपने इसका construction कर भी लिया होगा ठीक है इस तरह से कुछ आपका इसका construction होगा जो कि मेरा तो एक roughly मैंने बनाया इतना clearly नहीं दिखला है लेकिन अगर आपने मेरे steps को follow किया होगा तो आपका एकदम perfect construction आया होगा रोम बसका तो I hope आपको ये question भी समझ में आया होगा हम चलते हैं अपने next question पर चलिए बच्चों हम शुरू करते हैं अपना exercise 4.5 का question number 3 question number 3 क्या कह रहा है a rectangle with adjacent sides of length 5 cm and 4 cm हमें construct करना है अपना rectangle तो बहुत ही आसान हमें दे दिया गया है कि adjacent side यानि की one और उसके next वाली side के values दी गई है मनलब कि क्या measurement है वो दिये गई है और हमें ये भी पता है कि rectangle में सारे के सारे angles भी होते हैं हमारे 90 degree और हमें कोई नाम भी नी दिया गया है तो चलिए सबसे पहले हम ड्रॉप कर लेते हैं 5 cm की लाइन मान लीजए मैंने ले ली A-B ठीक है और यह हमारी 5 cm अब हम क्या करेंगे यहां पर बना देंगे 90 degree ठीक है with the help of protector तो यह हो गया हमारा step 2 step 1 था हमारा हमने ड्रॉप करी अपनी 5 cm की लाइन A-B ठीक है with the help of ruler and pencil और फिर step 2 में हमने किया अपना protector की help से 90 degree construct जो की हमारे angle B पर ठीक है अब हमारी obviously यह adjacent side है इसके तो इसमें से हम कट कर देंगे 5 cm तो एक आर्क ले लिजा रेडियस का 5 cm का with the help of compass and ruler और माल दीजाए मों कहीं आ कट कर देता और यह हमारी 5 cm ठीक है और यह हमारी 4 cm का आर्क लगाना है क्योंकि हमारी adjacent side है 4 cm ठीक है तो हमने यहां से लिया और एक 4 cm का आर्क लगा दिया ठीक है अब इस point को हमने माल लिए दिए A-B-C अब C पर भी हम ऐसे अपने protector को घुमाएंगे और यहां पे 90 डिग्री ले लेंगे ठीक है तो माल लिए यह कुछ 90 डिग्री बन गया ठीक है हमें नहीं पता हूँ कितना लंबा गया या छोटा गया अगर छोटा गया तो उसको extend कर लेंगे अब यह line को extend कर लिया है आप देखे इसमें C को center मानते हुए यानि कि यह हमारा step 3 था हमारा कि हमने 90 डिग्री का angle बना लिया अपने C पर C vertex पर ठीक है आप देखे C को center मानते हुए step 4 में आप क्या करेंगे step 4 में आप C को center मानते हुए इस मैंसे इसके बराबर यानि opposite side से equal होती है तो 5 cm का एक art कट कर देंगे with the help of compass and फिर उसमें जो यह यहां पर कहीं भी कट करेगा उसको आप A से मिला देंगे उस point को तो देखे बनगे आपका rectangle with all the angles 90 degree और आपकी opposite side यह 4 cm है तो आयोप आपको यह समझ में आ गया होगा और हम चलते हैं अपने next question पर चलो बच्चे हम शुरू करते हैं अपना exercise 4.5 का question number 4 तो question number 4 क्या कह रहा है draw the following तो हम तो heading same ही चली आ रही थी हम हमारा पैललोग्राम हमें draw करना पैललोग्राम okay we are okay is 5.5 cm and case 4.2 cm is it unique चलिए आप देखे अब हमें सबसे पहले क्या करना हम पैललोग्राम की properties को recall कर लेते तो पैललोग्राम की property क्या होती है एक तो होती है कि इसके opposite sides equal होती है दूसरी होती है कि इसके opposite angles भी equal होते है ठीक है तब सबसे पहले हम बनाएंगे अपनी okay line ठीक है तो हमने ये okay draw की 5.5 cm की step 1 है हमारा हमें draw करना है okay line 5.5 cm की अब देखे हमारे पास कोई angle नहीं given है हमें sides तो पता है opposite sides equal होती हो विना angle के हम कैसे construct करेंगे क्योंकि हमें पता ही नहीं है तो हमें कुछ angle लेना पड़ते हैं तो हम ले लेते हैं महां लिजे angle k equals to 60 degree तो ठीक है यहां पर हम बनाएंगे अपना 60 degree तो आपको मालूम है कॉमपास से कैसे बनता है सबसे पहले आप ले लीजे कोई वी एक radius का आर्क के as a center लेते हुए एक आर्क ट्रॉ कर दीजे ठीक है यहां से कोई वी रेडियस का आर्क ट्रॉ कर दीजे अब अपने k को center लेते हुए जो की o k को एक point पर intersect करेगी अब जहां यह intersect कर रहा है वो point लेके without disturbing your compass एक और आर्क लगा दीजे यह बन गया आपका 60 degree ठीक है तो देखें somehow ऐसा कुछ बन जाएगा ठीक है यह बन गया आपका 60 degree ठीक है यह हो गया आपका step 2 आप देखें o k a तो यहां पर ह k a को लेंगे तो k a हमारा कितना हो जाएगा step 3 करेंगे step 3 में आप क्या करेंगे k को center लेते हुए और अपने compass और ruler की help से आप लेंगे 4.3 4.2 cm की radius और k को center लेते हुए आप लगाएंगे 4.2 का एक आर्क ठीक है तो यह आर्क जो है वह आपकी 60 डिग्री वाली लाइन को एक पॉइंट पर कट करेंगा ठीक है उस पॉइंट को आप मार्क कर दीजिए ए ठीक है अब आपका step 4 ठीक है अब step 4 क्या है हमारा अगर इसमें पहलो यह क्या होते है हमारे पहले लोग्रम के सप्लीमेंटरी ठीक है अप देखिए यह एंगिल के जो है वह हमारा 60 डिग्री तो मतलब क्या होता है 180 डिग्री माइनस 60 यानि कि वह हो जाएगा 120 डिग्री ठीक है अपको एइंगे सुप्ली मेंटरी अब आप से मलब जो आप step 4 में क्या करेंगे जो यह वर्टेक्स ए है ठीक है step 4 की बात कर रही हूं यहां पर आप अपने प्रोटेक्टर को रखिए यहां कॉमपास की हेल्प से बना सकते कैसे बनाएंगे फिर आप एक एप्रोप्रीट रेडियस लीजे और यहां एक को सेंटर मानते का लगा दीजें त्यक है अब आफ की के को कई ऐंट्रसेक्ट करेंगा अब को बढ़ी को compass एक लगाई है और फिर दूसरा लगाई है जहां यह दूसरे आर्क को cut करेगा जहां यह first आर्क को cut करेगा बस वहीं से ड्रॉ कर दीजा आप अपनी 120 डिग्री की लाएं ठीक है आप देखे यह हो गया हमारा 120 डिग्री अब यहां से आप इस पॉइंट पर यानि कि step 5 की बात कर देएं मैं step 5 में आप क्या करेंगे यह जो point मलब जो यह है यहां पर आपने यह 120 डिग्री ड्रॉ किया है उस मेंसे आप इसके बरावर क्योंकि opposite sides equal होती है 5.5 cm कट कर दीजे ठीक है तो मैं थोड़ा neatly ड्रॉ कर देती उसे ताकि आपको समझ में तो देखे बच्चो हमने अपना 120 डिग्री कंस्ट्रक कर लिया था और उसमें से हमने रेडियसली फिर से अपने ए को सेंटर मानते हुए यह आपका स्टेप 6 ए को सेंटर मानते हुए आपने इस मेंसे को क्या opposite sides equal होती है इस मेंसे आप 5.5 cm का एक आर्क लगा देंगे अब यह आर्क आपकी 120 डिग्री वाले को कहीं कट करेगा वो पॉइंट आप माल लेंगे y ठीक है और वाई को आप मिला देंगे ओसे ठीक है तो यह आटोमेटिकली आजाएगे आपकी 4.2 cm यह आपोज़ेट साइट सीक्वल आजाएंगी और यह जो एट्जसाइट एंगल हो सप्लिमेंटरी थे तो यह देखे यह 60 डिग्री है और यह 120 डिग्री हो गया तो ओविस कि हमें अपना कोई एंगिल नहीं दिया गया था तो हमने आपे 60 डिग्री मान लिया था और उससे इसक्ट्रक्ट किया है तो एंगिल के की जगए कोई और एंगिल के भी लेकर हम इसे बना सकते हैं तो यह बिल्कुल भी यूनीक नहीं है तो आई होप आपको यह सारे पार अच्छे से समझ में आ गए होंगे और यह कंस्ट्रक्शन ओके भी अच्छे से समझ में आ गया तो बच्चों यह तो था हमारे चैप्टर नमबर 4 प्रैक्टिकल जोमेट्री की एक्सराइस 4.4 और 4.5 का पूरा सॉल्यूशन मैंने आपको सारे कंस्ट्रक्शन अच्छे से स step by step समझाएं और मैं आशा भी करती हूं कि आप समने इनको अच्छे से step by step फॉलो करते हुए बनाया होगा आप ऐसे और भी बहुत सारे क्वेस्ट्रक्शन की प्रैक्टिस कीजिए और हो जाएए इस कॉंसेप्ट में एकदम शूर हम जल मिलेंगे next class में और आप सभी जानत है लानो हाँ free है but best है thank you